हेलो फ्रेंड्स, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है मेरे चैनल Ankita's Recipes में। आज मैं आप लोगों के लिए curd sandwich की रेसिपी लेके आई हूँ, जिसे आप मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं, शाम के स्नैक्स में बना सकते हैं या बच्चों के लंच बॉक्स में बना के दे सकते हैं, उन्हें बहुत पसंद आएगा। और इसे बनाने में बहुत कम समय लगता है, तो आप सुबह की भागदौड़ में इसे बहुत आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए हम अपनी ये आसान सी दही सैंडविच की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। एक मिक्सिंग बाउल ले लेंगे और उसमें हम डाल देंगे ये हंग कर्ड। हंग कर्ड के लिए दही को हमें सूती कपड़े में डाल के दो घंटे के लिए लटका के छोड़ देना है, जिससे कि उसका एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। तो हमें इस तरीके की एकदम गाढ़ी थिक दही मिल जाती है। इस सैंडविच को बनाने के लिए हमें इसी तरीके का हंग कर्ड चाहिए। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज, बारीक कटा हुआ टमाटर, बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च, कद्दूकस किया हुआ गाजर। आप इसमें अपने पसंद की कोई भी वेजिटेबल्स डाल सकते हैं। और हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर। अब इन सभी को हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। हम इसमें कोई भी मसाले ऐड नहीं करेंगे, ये सिंपल सैंडविच ही बहुत टेस्टी लगता है, सिर्फ नमक और काली मिर्च पाउडर डाल के। ये देखिए, ये हमारी स्टफिंग बन के रेडी है। तो चलिए इसे ब्रेड पे स्प्रेड कर लेते हैं। इस सैंडविच को बनाने के लिए यहाँ पे मैंने वाइट ब्रेड लिया है, आप इसकी जगह ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। अब अपनी स्टफिंग को हम ब्रेड पे फैला लेंगे। हमें अपनी स्टफिंग को ब्रेड पे चारों तरफ अच्छी तरीके से फैलाना है और इसकी एक मोटी लेयर फैलानी है। अगर बहुत पतली लेयर होगी तो वो खाने में उतनी अच्छी नहीं लगती है, तो आप इसकी लेयर थोड़ी मोटी रखिएगा। ये दोनों ब्रेड पे हम अच्छी तरीके से फैला लेंगे। ये मैंने दोनों ब्रेड पे अच्छी तरीके से फैला लिया है। अब इसके ऊपर हम एक और स्लाइस रख देंगे और इसे अच्छी तरीके से प्रेस कर लेंगे। ये हमने दो सैंडविच बना के रेडी कर लिया है। तो चलिए इसे अब सेक लेते हैं। मैं इस सैंडविच को तवे पे सेक रही हूँ, आप चाहे ग्रिलर या फिर सैंडविच मेकर में भी इसे सेक सकते हैं। अब थोड़ी सी बटर से हम तवे को चिकना कर लेंगे। फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे। तवे के हल्के गर्म हो जाने के बाद ये ब्रेड के ऊपर हम हल्का सा बटर लगा देंगे। ऐसा करने से हमारा ब्रेड चारों तरफ से इक्वली सिकता है और बहुत ही कुरकुरा सिकता है। और जिस साइड हम बटर लगाएंगे वो साइड हम तवे पे डाल देंगे और उसे नीचे से अच्छा क्रिस्पी सिक जाने देंगे। ये सैंडविच हमारा नीचे साइड से क्रिस्पी हो गया है। तो अब हम इसके दूसरे साइड भी चारों तरफ अच्छी तरीके से बटर लगा देंगे और हम दूसरी साइड से भी अच्छा क्रिस्पी होने तक इसे सेक लेंगे। इसे हम इस तरीके से जेंटली प्रेस कर देंगे जिससे कि ये चारों तरफ से अच्छी तरीके से क्रिस्पी हो जाए। ये मैंने नीचे की साइड भी थोड़ी देर सेक लिया है। एक बार इसे हम चेक कर लेंगे। ये देखिए, ये हमारा सिक गया है, बट इसे हम हल्का और क्रिस्पी करेंगे जिससे कि ये खाने में एकदम क्रिस्पी लगे।
ये हमारा दूसरी साइड से भी सैंडविच हो गया है। ये देखिए, मैं आपको इसे पास से दिखाती हूँ, ये कितना क्रिस्पी और क्रंची बना है। हम इसी तरीके से अपना बाकी सैंडविच सेक लेंगे। ये हमने सारे सैंडविचेस बना के रेडी कर लिए हैं। ये देखिए, इसका टेक्सचर कितना अच्छा आया है। आप इसे हरी चटनी या टमाटो केचप किसी के साथ भी सर्व करिए, ये खाने में बहुत यमी लगता है। बच्चों को भी ये बहुत पसंद आता है। आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हम फिर मिलेंगे एक नई इजी एंड क्विक रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।